तिंगज बिस्निसमैन मुखेश अम्बानी, वनीता अम्बानी ने 1 से 3 मार्च 2014 तक अपने छोटी बेटे अनंद अम्बानी और रादेका मर्शिंट के लिए स्टार स्टड़ेट प्री वेडिंग पार्टी की मेजबानी की अम्बानी परिवार के प्रतिक सदस्य ने इस जशने को दिल खोल कर इंजॉय किया हालकि पार्टी अब ख़तम हो चुकी है लेकिन इंटिनेट अभी भी इनकी इंसाइट जल्कियों से सरोबर है लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक समय ऐसा था जब अनंद अम्बानी ने कभी शादी ना करने का फैसला कर लिया था एक इंटिव्यू में जब अनन्द अम्बानी से उनकी शादी को लेकर सवाल पूछा गया, तब अनन्द अम्बानी ने इस पर जवाब देते हुए बताया कि उन्होंने पहले मन बना लिया था, कि वो कभी भी शादी नहीं करेंगे, जिस शादी के लिए इतनी जोरो शोरो से तैयारियां चल रही है, उससे पहले अनन्द अम्बानी का ऐसा जवाब सुनकर किसी को भी हैरानी होगी, लेकिन अपनी इस जवाब के पीछी अनन्द अम्बानी ने काफी लोजिकल वज़ा बताई, इतना ही नहीं उन्होंने अपनी होने वाले पतनी राधिका से जुड़ देते हुए उन्होंने कहा कि मैं एक पाशु प्रेमी हूँ, अपने बचपन से अब तक मैंने सिर्फ किसी ना किसी रूप में छोटे बड़े हर तरह की जानवरों की सेवा की है, मेरा जानवरों की प्रती लगाओ कभी खतम नहीं होगा, मैं अपना सारा समय इसी काम में अपने वाले पक्षियों की सेवा करती थी, अपनी मा का जानवरों के लिए प्यार देखकर मैंने भी उनसे इस अच्छी आदत को अपना लिया, अनत ने आगे कहा कि उन्हीं पहले ऐसा लगता था कि कोई उन्हीं समझेगा नहीं, इस वज़े से वो शादी नहीं करना चाह लेकिन राधिका मर्चिंट से मिलने के बाद उन्हें वो बिल्कुल अपनी ही जैसी लगी, इसके अलावा राधिका अनत की हर परिशानी में उनके साथ खड़ी रही, अपने इंटिव्यू में अनत ने कहा कि जब वो अपनी बीमारियों से जूज रहे थे तब राधिका न साथ देती है, फिलाल अनत अब बारे के इस बयान पर आपका क्या कहना है नीचे कॉमेंट बॉक्स में अपनी राए जरूर शेर कीजिए